हाय दोस्तों, साइज हियर. आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं लेटेस्ट Android 12L Pixel OS ROM का हमारे poco F1 डिवाइस पे। वीडियो जो है पूरा एंड तक के देखना, सारी चीज़ें डिटेल में कवर करेंगे, क्या Installation प्रोसेस होगा, क्या बैटरी बैकअप है, क्या परफॉर्मेंस है, सारी चीज़ें डिटेल में कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले चैनल पे अगर आप नए आए हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पर आपको डेली अपडेट्स मिलेंगी। कोई प्रॉब्लम वगैरह डिस्कस करनी हो तो इंस्टा पे एक मैसेज कर दो, जैसे ही टाइम मिलता है वैसे ही ऑनलाइन आके आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले बात करें रोम की, चलते हैं सेटिंग्स में, बात करते हैं अबाउट सेक्शन की। तो रोम जो है android 12 पे रन कर रहा है, लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है जून का, जो कर्नल है वो है सिल्वर कोर 10.13 का कर्नल यहाँ पे यूज़ किया गया है। बात करें अगर सेफ्टी नेट की तो वो बाय डिफॉल्ट पास है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बैंकिंग ऐप्स आराम से यूज़ में ले सकते हैं। और बात करें जी कैम की तो यहाँ पर जी कैम बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है, फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक की वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पे सपोर्ट करता है और मोस्ट ऑफ द मोड्स सारे वर्किंग कंडीशन में मिल जाती हैं। बात करें सी लिनक्स स्टेटस की तो वो इन्फोर्सिंग रहेगा। देन उसके बाद बात करें अगर यहाँ पर गूगल फोटोज़ की तो यहाँ पर जो है unlimited Google photo storage original quality देखने को मिल जाएगा। ठीक है, मैं अभी एक बार आपको चेक करवा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर आपके रिजल्ट आपके सामने है। ठीक है, देन उसके बाद बैक आते हैं और बात करते हैं यहाँ पर, अ, गूगल फीड की। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो स्मूथ है, थोड़ा इंटरनेट स्लो है उसकी वजह से लग रहा होगा। हे गूगल, ओके गूगल अच्छे से वर्क कर रहा है। लॉक स्क्रीन पे देख लेते हैं। ओके, लॉक स्क्रीन पे भी परफेक्टली वर्किंग कंडीशन में है। बात करें कॉलिंग के बारे में तो यहाँ पर वो भी देख लेते हैं। ओके, यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग का भी सपोर्ट है, तो आराम से यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह सब कुछ कर सकते हैं। देन अगर बात करें ऐप ओपनिंग के बारे में तो वो भी यहाँ पर आपको स्मूथ देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे हो ऐप ओपनिंग भी ठीक है, कोई मेजर इशू यहाँ पे आपको फेस करने को नहीं मिलेगा। ठीक है ना। देन उसके बाद यहाँ पे जो है स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं, यहाँ पे डिलीट वगैरह कर सकते हैं, सिलेक्ट कॉपी वगैरह भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। बात करें कस्टमाइजेशन के बारे में तो वो लिमिटेड है, बट काम का मिलेगा यहाँ पर जो कुछ है वो। तो नेटवर्क सेक्शन से अगर स्टार्ट करें तो यहाँ पर जो प्रीफर नेटवर्क है वो देखते हैं। तो प्रीफर नेटवर्क लॉक नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे ये डाउन चीज़ देखने को मिलेगी इसकी। देन अगर उसके बाद यहाँ पर हम नीचे चलेंगे तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो allow client to use VPN का ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा। देन ऐप्स वाले ऑप्शन में चलेंगे तो यहाँ पे पिक्सल का लॉन्चर देखने को मिल जाता है। ठीक है। देन अगर उसके बाद यहाँ पे गेम सेटिंग्स में चलेंगे तो गेम डैशबोर्ड भी यहाँ पे दिया गया है। अब बात करते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन की, तो यहाँ पर जो है आपको एडेप्टिव साउंड का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। देन बाकी चीज़ें नॉर्मल है, जैसे कि vibrate on connect, vibrate on disconnect वगैरह चीज़ें मिलेगी। मी साउंड इनहांसर का ऑप्शन वगैरह यहाँ पे मिल जाता है।
उसके बाद आते हैं बैक और हम चलते हैं डिस्प्ले में, तो ऑटो ब्राइटनेस का सपोर्ट मिल जाएगा। लॉक स्क्रीन पे आएंगे तो always show time and info, okay बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है। ओके, उसके बाद यहाँ पर जो है नीचे चलेंगे तो double tap to sleep on lock screen वगैरह है, रिपेल इफेक्ट चालू बंद कर सकते हैं। और यहाँ पे डार्क थीम भी बिल्कुल अच्छे से वर्किंग कंडीशन में मिल जाता है। देन फॉन्ट साइज डिस्प्ले वगैरह जो है साइज़ ये एडजस्ट कर सकते हैं। नाइट लाइट वगैरह काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। लाइव डिस्प्ले में आएंगे तो रीडिंग मोड यूज़ में ले सकते हैं, कलर कैलिब्रेशन वगैरह कर सकते हैं। ओके ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे नीचे चलेंगे तो डबल टैप टू वेक और डबल टैप टू स्लीप, बिल्कुल रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया मस्त वर्क कर रहा है। ओके, देन उसके बाद यहाँ पे नीचे चलेंगे तो यहाँ पे फुल स्क्रीन ऐप्स वगैरह का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर एम्बिएंट डिस्प्ले का ऑप्शन वगैरह मिल जाता है, वहाँ पर ऑलवेज ऑन पिकअप वगैरह ये सारी चीज़ें यूज़ में ले सकते हैं। ओके, तो उसके बाद चले अगर हम वॉलपेपर एंड स्टाइल में, तो यहाँ पे बेसिक कलर या फिर वॉलपेपर कलर जो होता है वो यूज़ में ले सकते हो, थीम्ड आइकन्स वगैरह यूज़ में ले सकते हो। और बात करें यहाँ पर सिक्योरिटी के बारे में तो फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक दोनों चीज़ें काफ़ी अच्छे से वर्क करी है। ऐप लॉक का भी सपोर्ट है, तो यहाँ पर जो है आप ऐप लॉक वगैरह यूज़ में ले सकते हो, जिसको लगाना है लॉक लगा दो, ठीक है ना। तो उसके बाद यहाँ पर हम आ जाते हैं बैक और यहाँ पर कुछ और चीज़ें भी देखते हैं। तो हम चलते हैं सिस्टम में, तो यहाँ पर जो है सबसे पहले जेस्चर्स में चलेंगे तो यहाँ पे टैप टैप जो होता है वो देख लेते हैं एक बार। ओके, वर्क कर रहा है। मैंने टैप टैप पे जो है स्क्रीनशॉट का जो फीचर है वो इनेबल कर रखा है, तो ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। देन थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट भी देख लेते हैं, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट भी काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। देन यहाँ पर अगर और भी चीज़ें हैं जैसे कि नेविगेशन कीज़ या फिर जेस्चर्स यूज़ कर सकते हैं और नेविगेशन चीज़ कीज़ को जो है इन्वर्ट भी कर सकते हैं। चलो अच्छा, ये चीज़ तो मेरे को इंपॉर्टेंट है। देन बाकी चीज़ें नॉर्मल है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर बात करें कुछ और चीज़ों के बारे में तो यहाँ पर प्रेस होल्ड बटन, ठीक है, वो असिस्टेंट के लिए देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेजर इंपॉर्टेंट चीज़ ये देखिए, एडवांस रिस्टार्ट का ऑप्शन है जो कि मेरा पर्सनल फेवरेट है। और यहाँ पे क्विक टॉर्च भी काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है, चलो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। देन बाकी चीज़ें नॉर्मल है यहाँ पर, ठीक है। डबल टैप टू चेक ये जो होता है ये भी ऑप्शन आप चाहो तो यूज़ में ले सकते हो। देन उसके बाद अगर नीचे चलेंगे तो यहाँ पे सिस्टम अपडेट देखने को मिल जाएगा, यहाँ से आप अपडेट वगैरह जो है चेक कर सकते हो, ठीक है ना। देन उसके बाद अगर बात करें नोटिफिकेशन पैनल की, तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो वाईफाई और इंटरनेट के लिए सेपरेट टाइल्स दिए गए हैं, ठीक है। और ये एंड्रॉइड एल के कुछ आपको एनिमेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये भी कुछ एंड्रॉइड एल के कुछ फीचर्स इस तरह मिल जाएंगे। देन क्लियर ऑल बटन, ये भी एंड्रॉइड एल का आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे एक फीचर मैंने मिस कर दिया है, अगेन नेटवर्क सेक्शन में चलना है और यहाँ पर नीचे चलेंगे तो यहाँ पे डेटा सेवर का ऑप्शन मिल जाता है, अनरिस्ट्रिक्ट डेटा वगैरह कर सकते हैं। और नीचे चलेंगे तो यहाँ पे नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर, तो ये ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो यही चीज़ मेरे को चेक करवानी थी स्पेशली, बाकी यहाँ पर आपको चीज़ें नॉर्मल देखने को मिल जाएंगी, ठीक है।
अब बात करें बैटरी बैकअप और चार्जिंग के बारे में तो सबसे पहले बैटरी यूजेस में आपको चेक करवाता हूँ। तो यहाँ पर हम चलते हैं और बैटरी यूजेस जैसे कि आप देख सकते हो नॉर्मल है, 50% ब्राइटनेस था फ़ोन का, ठीक है। फ़ोन का इंटरनेट ऑन था और यहाँ पर मैंने यूट्यूब यूज़ किया 50% ब्राइटनेस पे, तो कुछ 10% बैटरी ड्रेन हो रही है एक घंटे में। तो आपको यहाँ पर कुछ 10 घंटे का screen on time with uses के साथ मिल जाता है। चलो अच्छा है बहुत। देन उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर चार्जिंग की तो वो काफ़ी अच्छा है, चार्जिंग स्पीड काफ़ी अच्छा मिल जाता है, 1900, 1700, 1500 मिली एम्पीयर की स्पीड से फ़ोन चार्ज होता है। देन अगेन चलते हैं बैटरी वाले ऑप्शन में ही, तो यहाँ पे थर्मल प्रोफाइल्स का सपोर्ट है। तो यहाँ पर जो भी गेम खेलते हैं उसका थर्मल प्रोफाइल परफॉर्मेंस सेट कर देना, फिर गेम खेलना काफ़ी अच्छा आउटपुट रिस्पॉन्स मिलेगा। देन टर्न ऑन लाइट जो होता है व्हेन चार्जिंग, ये वाला ऑप्शन यहाँ से इनेबल में ले सकते हो। और मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे बैटरी का जो परसेंट है वो उसको भी यहीं से इनेबल कर सकते हो। ये देखिए बैटरी परसेंट इसको इनेबल करोगे तो यहाँ पे बैटरी परसेंट देखने को मिल जाएगा आपको। अब बात करें परफॉर्मेंस के बारे में तो सबसे पहले एंतुतु बेंचमार्क स्कोर चेक करवाता हूँ। तो यहाँ पर जो स्कोर निकल गया है वो है three lakh ninety nine thousand eight hundred thirty nine यहाँ पे स्कोर देखने को मिल जाता है, ठीक है, अच्छा है। देन यहाँ पर अगर बात करें गीकबेंच फाइव स्कोर की तो यहाँ पर जो है single core four seventy, multi core one thousand eight hundred sixty nine यहाँ पे स्कोर निकल गया है। ओके, देन उसके बाद सी पी यू थ्रॉटलिंग भी चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पे seventy six percent of its max performance जा रहा है सी पी यू थ्रॉटलिंग। और अब अगर बात करें यहाँ पर गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में तो गेमिंग परफॉर्मेंस अच्छा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से यहाँ पर गेमिंग कर पाओगे। लेकिन एकदम ज़्यादा देर तक जब गेमिंग करते हैं तो उसके बाद थोड़ा सा आपको, अ, हल्का सा लग सकता है, थोड़ा परफॉर्मेंस डाउन हुए जैसा, बट कोई दिक्कत नहीं, आप आराम से गेमिंग कर पाओगे, ठीक है। और कस्टम कर्नल फ्लैश मत करना वरना बूट लूप में चला जाएगा फ़ोन, मत करना फ्लैश। मैंने ट्राई किया है, एन जी के के सभी वर्जन ट्राई किए, नहीं हो रहा है बूट फ़ोन। बात करें Installation प्रोसेस की तो सबसे पहले आना है कस्टम रिकवरी में, देन चलना है वाइप सेक्शन पे, ठीक है। देन एडवांस वाइप पे आना है, यहाँ पे Dalvik cache system vendor data tick किया, स्वाइप किया, इसको कंप्लीट होने देना है। ओके, जैसे ही सक्सेसफुल कंप्लीट होता है उसके बाद आ जाना है बैक, इंस्टॉल पे आना है और सबसे पहले फर्मवेयर फ्लैश कर देना है। तो ये रहा फर्मवेयर। जैसे ही ये इसका फ्लैशिंग कंप्लीट होता है उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, यहाँ पर फ्लैशिंग कंप्लीट हो गया, उसके बाद बैक आने के बाद अगेन इंस्टॉल पे आना है और यहाँ पे सिंपली रोम को सिलेक्ट करके फ्लैश कर देना है। ओके, यहाँ पर फ्लैश कर दिया है मैंने रोम को, तो यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा, तो एक काम करता हूँ मैं वीडियो को थोड़ा सा फॉरवर्ड कर देता हूँ। ओके, फ्लैशिंग जो है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब वाइप पे आके फॉर्मेट डेटा पे आके आप पे करना है वाई एस, देन जो कीबोर्ड पे राइट बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करोगे तो फॉर्मेट डेटा होगा, तो उसके बाद रिबूट सिस्टम पे क्लिक करेंगे तो फोन थोड़ी देर में चालू होगा। अगर आप डिक्रिप्टेड यूजर हो तो क्या करोगे, ये एक मैं लास्ट फाइल फ्लैश कर रहा हूँ, इसको फ्लैश कर देना है DFE की, ठीक है। जैसे ही ये लास्ट फाइल फ्लैश हो जाती है उसके बाद रिबूट कर सकते हैं। याद रखिए डिक्रिप्टेड यूजर को DFE फ्लैश करना है, इनक्रिप्टेड यूजर हो तो फॉर्मेट डेटा करके रिबूट मारो डायरेक्ट। ओके, ये रिबूट सिस्टम पे मैंने क्लिक कर दिया, फोन जो है थोड़ी देर में चालू हो जाएगा, ठीक है। अब इनक्रिप्ट डिक्रिप्ट से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आई बटन पे वीडियो मिलेगा, जाके देख सकते हो। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करके जरूर जाना और इच्छा हो रही होगी तो शेयर भी कर देना। तो बस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो मिलते हैं। लव यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।